गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम अकाउंटेंसी का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कराने जा रहे हैं, जो है जर्नल एंट्री, यानी कि जर्नल एंट्री करने के क्या रूल हैं, वो सारे रूल हम आपको बताएंगे और बहुत अच्छे से, ताकि आपको बहुत अच्छा समझ में आ जाए। तो जर्नल एंट्री के रूल जानने से पहले हमें कुछ दो चार चीज़ें और जानने की ज़रूरत होती है। जैसे पहला है अकाउंट। अकाउंट मीन्स खाता, यानी कि खाता किसे कहते हैं। तो खाता क्या है वो शायद हम पहले की वीडियो में बता चुके हैं कि खाता क्या होता है। एक ऐसा स्थान जहां एक ही मद से संबंधित सभी ट्रांजैक्शन लिखी जाती है, यानी कि एक ऐसा स्थान जहां एक व्यक्ति से संबंधित, एक संस्था से संबंधित, एक असेट से संबंधित, यानी किसी भी एक आइटम से रिलेटेड सभी चीज़ें लिखी जाती हैं। और ये टी टाइप का होता है। टी टाइप मतलब ऐसे होता है, इस साइड को डेबिट बोलते हैं, दूसरी साइड को क्रेडिट बोलते हैं। तो अब कौन सी चीज़ डेबिट में लिखी जाएगी और कौन सी चीज़ क्रेडिट, यानी लेन, लेन देन में कौन सा लेन देन डेबिट साइड में लिखा जाएगा और कौन सा लेन देन क्रेडिट साइड में। इसके लिए आपको पहले तो ये जानना होगा कि खाते कितने प्रकार के होते हैं। प्रत्येक खाते के लिए एक अलग से रूल होता है, प्रत्येक अकाउंट्स के लिए एक अलग से रूल होता है। तो कुल मिलाकर तीन प्रकार के अकाउंट आपके सामने अभी निकल कर आएंगे। उन तीन प्रकार के तीन रूल हैं, आप वो तीन रूल बस याद कर लीजिए, उसके बाद आपको जर्नल एंट्री आ जाएगी। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको लगभग, यानी कि एक ही बार देखने से लगभग सारी जर्नल एंट्री के रूल क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले देखते हैं हम खाते कौन-कौन से होते हैं। Classification of account, classification of account, classification of accounts यानी कि खातों का वर्गीकरण। खाते कितने प्रकार के होते हैं? मुख्य रूप से जो अकाउंट्स होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। कौन से? एक तो personal account, personal account means व्यक्तिगत खाते, व्यक्तिगत खाता या व्यक्तिगत खाते। और दूसरा होता है impersonal account. Impersonal account मतलब अव्यक्तिगत खाते, अव्यक्तिगत खाता या अव्यक्तिगत खाते। यानी कि मुख्य रूप से जो अकाउंट्स हैं उनको दो भागों में बांटा गया है। personal account मतलब व्यक्तिगत खाता, impersonal account मतलब अव्यक्तिगत खाता। इनको फिर से दो भागों में बांटा गया है, अव्यक्तिगत खातों को यानी impersonal account को। इनके भी दो पार्ट कर दिए हैं। एक तो है Real account, Real account मतलब वास्तविक खाते, वास्तविक खाते।
और दूसरा है इम्पर्सनल का अवास्तविक यानी कि नाम मात्र के खाते, इन्हें नाम मात्र के खाते कहते हैं। नाम मात्र के खाते मतलब Nominal account. तो कुल मिलाकर हमारे पास देखिए ये तो अकाउंट्स के टाइप हो गए। आपसे अगर आप बिल्कुल ही अकाउंट के स्टूडेंट है तो आपसे कोई ये पूछ सकता है कि भाई कहते ये कि अकाउंट्स कितने प्रकार के होते हैं। जनरली दो होते हैं, personal account और impersonal account. इम्पर्सनल के दो पार्ट होते हैं, Real account और Nominal account. अब देखिए मुख्य रूप से हमारे पास ये तीन अकाउंट्स के रूल निकल करके आएंगे। एक तो personal account में एंट्री के क्या नियम होते हैं, दूसरा Real account में एंट्री के क्या नियम होते हैं, और तीसरा Nominal account में एंट्री के क्या नियम होते हैं। और तीनों ही रूल बड़े आसान से, बस आपको इतना पता होना चाहिए तब आपको कोई ट्रांजैक्शन दी जाए तो वो personal account के अंडर आती है, Real account के अंडर आती है, नॉमिनल, यानी कि वो किस प्रकार का अकाउंट है, personal account है, Real account है या Nominal account है। तो मैं एक चीज़ तो ये हो गई, जब भी आपको कोई ट्रांजैक्शन दे सबसे पहले आप ये देखें कि <clears throat> मैं बताता हूँ, सबसे पहले आपको ये देखें कोई भी जब लेन देन होता है तो दो खाते प्रभावित होते हैं, सॉरी दो खाते प्रभावित होते हैं। दो खाते मतलब दो अकाउंट प्रभावित होंगे। दो अकाउंट, सबसे पहले ट्रांजैक्शन देखते ही हमें ये पता करना होगा कि दो अकाउंट कौन कौन से हैं, और फिर ये देखना होगा वो अकाउंट कैसे हैं, पर्सनल है, रियल है, नॉमिनल है। दो में से जैसे भी है वही रूल लागू कर देंगे। तो अब देखिए पहले personal account क्या होते हैं, यानी कि हम कैसे फाइंड आउट करेंगे कि ये personal account है, और फाइंड आउट कर भी लिया तो उसके रूल क्या होंगे। तो देखिए पर्सनल जो अकाउंट है तो उनमें से देखिए अब ये personal account हमने लिखा है, व्यक्तिगत खाते, वे खाते personal account किन्हें कहते हैं, जो पहला पार्ट है, ये वे खाते जो किसी व्यक्ति, फर्म, कंपनी या संस्था के नाम से खोले जाते हैं व्यक्तिगत खाते कहलाते हैं। वे फर्म, व्यक्ति, जैसे वे खाते जो किसी व्यक्ति, फर्म, कंपनी या संस्था के नाम से खोले जाते हैं व्यक्तिगत खाते कह-, कहलाते हैं। यानी जो भी खाते किसी नाम से कहला-, खोले जाएंगे, जैसे राम अकाउंट, श्याम अकाउंट, ये तो व्यक्तियों के नाम हो गए। किसी संस्था का टाटा अकाउंट, ठीक है, बिरला अकाउंट, और भी कोई नाम है यानी कि एक्स वाई जेड कंपनी अकाउंट, यानी जो भी किसी नाम से खोले जाएँगे, यानी कि या तो किसी व्यक्ति का नाम हो या किसी संस्था का नाम हो, वो खाते व्यक्तिगत खाते कहलाएँगे। जैसे राम का, श्याम का, टाटा का, बिरला का, एक्स वाई जेड लिमिटेड का, रिलायंस का, महिंद्रा का, जिसका भी, यानी कि यह संस्था का नाम हो। इसके अलावा आप देखते ही पहचान सकते हैं इन खातों को, व्यक्तिगत खाता है, यानी किसी व्यक्ति का नाम आ रहा है या किसी संस्था का नाम आ रहा है तो कैसा खाता है, व्यक्तिगत। इनके अलावा इनमें तीन चीजें और शामिल होती हैं। एक बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट भी कैसा होता है, व्यक्तिगत खाता। एक कैपिटल अकाउंट, कैपिटल अकाउंट भी व्यक्तिगत खाता, और एक ड्राइंग अकाउंट। अकाउंट देखिए अकाउंटेंसी में खास तौर पर बैंक को और कैश को इक्वल लिखा जाता है, चाहे आप कई भी बार तो ऐसा ऑप्शनल भी होता है, चाहे आप बैंक अकाउंट लिख दें या कैश अकाउंट लिख दें, कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन ध्यान रखना कैश अकाउंट अलग कैटेगरी में आएगा, यानी कि अलग प्रकार के खाते में आएगा, यहाँ केवल बैंक लिखा गया। तो ये जो केवल नाम से खोले जाते हैं, राम का खाता, श्याम का खाता, टाटा का अकाउंट, बिरला का अकाउंट, एक्स वाई जेड कंपनी का अकाउंट, बैंक का account, capital account, drawing account इत्यादि। उसके बाद है इनके नियम, इसका रूल क्या है डेबिट और क्रेडिट करने का। देखिए व्यक्तिगत खातों में लेखा करते समय, व्यक्तिगत खातों में लेखा करते समय पाने वाले खाते को डेबिट, पाने वाले खाते को डेबिट तथा देने वाले खाते को क्रेडिट किया जाता है। इसका रूल है कि पाने वाले खाते को डेबिट एंड देने वाले खाते को क्रेडिट किया जाता है। इनको छोड़िए हिंदी में समझ में इंग्लिश में मेन रूल तो debit the receiver and credit the giver, इस रूल को आप याद रख सकते हैं। Debit the receiver and credit the giver, debit the receiver and credit. Debit the receiver क्या है कि आपने फाइंड आउट किया है कि हमारे पास कुल मिला के मान लीजिए निकल कर आया खाता श्याम का, हमें मिला चला श्याम का खाता, तो देखिए ये हम एक जगह अपने आप को मान लेंगे कि ये श्याम है। अगर इसके पास रुपए या कोई वस्तु आ रही है, यानी कि ये उसका मालिक बन रहा है, इसके पास कुछ आ रहा है, तो डेबिट द रिसीवर, ये रिसीव कर रहा है तो इसके खाते को क्या कर देंगे, debit. And credit the giver, अगर ये किसी को रुपए दे रहा है या और कोई वस्तु दे रहा है या और कोई साधन दे रहा है, कोई धन दे रहा है, यानी दे रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, क्रेडिट। यानी कि श्याम अगर रिसीव करने वाला है, डेबिट द रिसीवर, तो श्याम के अकाउंट को क्या कर देंगे, डेबिट। अगर श्याम देने वाला है तो इसके अकाउंट को क्या कर देंगे, क्रेडिट। मैं आपको दो एक एग्जाम्पल लेकर देखते हैं। पहले हमने हरी को दो हजार रुपए दिए, रुपए दो हजार दिए, यानी कि हमने हरी को कितने रुपए दिए, दो हजार। तो दो खाते प्रभावित हो रहे हैं यहाँ। देखिए एक तो हरी का, एक हमने, हमारा नहीं होगा, दो खाते प्रभावित हो रहे हैं, एक तो हरी और दूसरा क्या दिया, रुपए दिए, तो दूसरा खाता किसका प्रभावित हो रहा है, कैश का। तो देखिए हमें ये तो पता है, जब नाम आ गया हरी, हरी का अकाउंट कैसा है, व्यक्तिगत, और पर्सनल, पर्सनल का क्या ना नियम है, debit the receiver and credit the giver. तो हम debit the receiver का रूल लगा देंगे, लेकिन कैश अकाउंट क्या होना चाहिए, अभी कैश अकाउंट की कैटेगरी हमने बताई नहीं है किसमें आएगी, लेकिन अकाउंट का एक नियम पहले भी बताया था कि <clears throat> every debit has a credit और एवरी क्रेडिट हैज ए debit, यानी प्रत्येक डेबिट को एक क्रेडिट चाहिए और क्रेडिट को क्या चाहिए, डेबिट। अगर एक खाता डेबिट हो रहा है तो दूसरा क्या होगा, निश्चित रूप से क्रेडिट होगा, और एक क्रेडिट हो रहा था दूसरा निश्चित रूप से डेबिट होगा। तो इसकी एंट्री क्या होगी, जैसे हरी क्या है, देने वाला, हरी का अकाउंट क्या होना चाहिए, क्रेडिट। हरी सॉरी हरी को दिए, हरी को दिए तो मान लीजिए हरी क्या है, रिसीवर, हरी को तो रुपए मिल रहे हैं, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, H A R I Hari account debit, कितने रुपए, दो हजार, टू कैश अकाउंट, और कैश के कितने, कैश के भी कितने बच गए, दो हजार, ये दो हजार थे तो कैश के सामने क्रेडिट में कितने लिख देंगे, ये ये जर्नल का परफॉर्मा होता है ऐसे, ये डेबिट के आइटम और ये क्रेडिट के आइटम। उसके बाद देखिए एक और लिखते हैं, राम ने हमें एक हजार रुपए दिए, यानी राम ने हमें रुपए दिए, तो राम कौन सा है, गिवर, देने वाला, और क्रेडिट the giver. Ram का अकाउंट क्या होना चाहिए, क्रेडिट, तो हम डेबिट में क्या लिखेंगे, कैश अकाउंट, नहीं पता क्या लिखेंगे, और टू राम, राम का अकाउंट क्या होना चाहिए, ये डेबिट का कॉलम और ये क्रेडिट का कॉलम। राम का अकाउंट क्या होना चाहिए, गिवर, देने वाला है तो क्रेडिट एक हजार रुपए से, तो सीधी सी बात है, दूसरा अकाउंट क्या होगा, डेबिट, और यहाँ कितने लिख देंगे हम, एक हजार। जब तक मैं तीनों टाइप बता दूंगा तो आपको कैश के भी रूल समझ में आ जाने चाहिए कि कैश का क्या, कैसे डेबिट हो रहा है, कैसे क्रेडिट। जस्ट अब देखिए अगला है दूसरा Real account. Real account किसे कहते हैं, तो देखिए ये है रियल, वे सब वस्तुएं जिनका मूल्य मुद्रा के रूप में मापा जा सकता है और जो व्यवसाय की संपत्तियां हैं उनके खातों को वास्तविक खाते कहते हैं। वह सब वस्तुएं जिनका मूल्य मुद्रा में मापा जा सकता है और उनके जो खाते होते हैं, उनके जो खाते होते हैं उन्हें हम वास्तविक खाते कहते हैं। यानी सीधी सी बात है, जो खाते यानी कि वे अकाउंट जो किसी असेस्ट के नाम से, असेस्ट या किसी गुड्स, किसी वस्तु के नाम से खोले जाएं, उसे हम Real account कहते हैं। जैसे फर्नीचर का अकाउंट, जैसे फर्नीचर अकाउंट, Furniture account, building account, building account, machine account, furniture account, building account, machine account. यहाँ आता है कैश अकाउंट। बैंक अकाउंट व्यक्तिगत खाता था, कैश अकाउंट कैसा है? Real account, वास्तविक खाता। कैश अकाउंट, गुडविल अकाउंट यानी कि जो अमूर्त संपत्तियां हैं, इंटेंजिबल असेस्ट हैं, वो भी गुडविल अकाउंट इत्यादि, यानी कि जो किसी असेस्ट के नाम से खोले जाते हैं, किसी वस्तु के नाम से, जैसे furniture account, building account, machine account, cash account, goodwill account इत्यादि। इसके नियम क्या है? नियम है जो वस्तु या संपत्ति व्यापार में आती है उसके खाते को डेबिट किया जाता है। जो वस्तु या संपत्ति व्यापार में आती है उसके खाते को, जो वस्तु या संपत्ति व्यापार में आती है उसके खाते को डेबिट, और जो वस्तु या संपत्ति व्यापार से बाहर जाती है उसके खाते को क्रेडिट किया जाता है। जो वस्तु या संपत्ति व्यापार में आती है उसको डेबिट, और जो व्यापार से बाहर जाती है उसको क्रेडिट किया जाता है। रूल है debit what comes in, इसका रूल है, यानी कि ये तो हिंदी में था, इंग्लिश में देखिए debit what comes in and credit what goes out, debit what comes in and credit what goes out, यानी कि आप अपने आप को एक बिजनेस के अंदर बैठा मान के चलें। देखें हमारे पास जो चीज आ रही है, यानी कि जो हमारे बिजनेस के अंदर आ रहा है, बिजनेस का दरवाजा खुला और उसके अंदर कुछ आया तो उसे क्या करेंगे? डेबिट। बिजनेस का दरवाजा खुला और उससे बाहर कुछ गया उसे क्या करेंगे? क्रेडिट। ये रूल, जो बिजनेस के अंदर आया उसे डेबिट, जो बिजनेस से बाहर गया उसे क्रेडिट। तो देखिए एक उदाहरण लेते हैं। हमने फर्नीचर खरीदा, यानी आपको दस हजार रुपये, दस हजार का फर्नीचर खरीदा। हमने अगर फर्नीचर खरीदा है, फर्नीचर खरीदा तो सीधी सी बात है, फर्नीचर खरीदा तो क्या ट्रांजैक्शन हुई? आपके सामने दो खाते प्रभावित हुए भाई, एक तो फर्नीचर और दूसरा कैश। मैं बताता हूँ कैश कैसे। आप फर्नीचर लेने गए तो फर्नीचर तो लेके आए, लेकर क्या गए, यानी कि बिजनेस से बाहर क्या गया, दोनों ही Real account आ गए, ये भी Real account और ये भी Real account. यानी फर्नीचर भी हमारे बिजनेस के अंदर आया तो फर्नीचर, बाहर क्या गया कैश, क्योंकि हम रुपए लेकर के गए तो बाहर क्या गया कैश। तो यहाँ अकाउंट एंट्री क्या होगी, फर्नीचर अकाउंट, अकाउंट डेबिट दस हजार रुपये टू कैश अकाउंट, क्योंकि दोनों में वही रूल है, जो बिजनेस के अंदर आया वो डेबिट कर दिया फर्नीचर, जो बिजनेस से बाहर गया क्या कैश, उसको क्या कर दिया हमने क्रेडिट। यानी कि जो चीज़ बिजनेस के अंदर आई वो डेबिट, जो बिजनेस से बाहर चली गई वो credit. इसी प्रकार कुछ और भी कर सकते। मान लीजिए हमने कार बेच दी, कार बेच दी तो दो खाते प्रभावित हुए, एक तो कार का, हमने एक लाख रुपए की कार बेची मान लीजिए, तो एंट्री क्या होगी, कार तो गई, आया क्या बिजनेस में, कैश, तो कैश अकाउंट को क्या कर देंगे, debit, cash account debit एक लाख रुपए टू कार अकाउंट, बिजनेस से बाहर क्या चली गई, एक लाख रुपए हम कहाँ लिख देंगे, क्रेडिट में। अब लास्ट बचता है इसमें, लास्ट टाइप का अकाउंट जो है नाम मात्र के खाते यानी कि Nominal account. व्यवसाय की आय और व्यय से संबंधित सभी खातों को अवास्तविक खाते अथवा नाम मात्र के खाते कहा जाता है। जो भी व्यवसाय की आय और व्यय से संबंधित खाते हैं उनको अवास्तविक खाते अथवा नाम मात्र के खाते कहा जाता है। यानी कि जो भी व्यवसाय की आय और व्यय से संबंधित खाते हैं उनको अवास्तविक खाते अथवा नाम मात्र के यानी Nominal account कहा जाता है। जो आय और व्यय से संस्था की इनकम से और एक्सपेंडिचर से रिलेटेड है उनको हम Nominal account कहते हैं। इनमें खास तौर पर आते क्या हैं, देखिए अगर हम व्यय की बात करें तो जो भी हमने दिया rent, salary, commission, discount, discount और कमीशन दिए ना कि प्राप्त किए, प्राप्त किए वो तो इनकम होते हैं, ये खर्चे बता रहा हूं मैं एक्सपेंडिचर में, किराया दिया, डिस्काउंट दिया, बैड डेप्ट, बैड डेप्ट यानी कि अप्राप्य ऋण आदि, ये सभी क्या हैं। इसके अलावा परचेज भी, परचेज भी एक खर्चा है, जब कुछ परचेज करते हैं गुड्स तो हमारे लिए खर्चा है यानी कि एक्सपेंडिचर। इसी प्रकार इसमें कुछ आय भी शामिल होती हैं, जैसे कमीशन रिसीव्ड, यानी ये, ये जो सारी चीज़, रेंट हमें कहीं से मिला, सैलरी हम, ये तो हमने दिए थे किसी को, हमें कहीं से मिले, रेंट मिले, सैलरी मिली, कमीशन मिला, डिस्काउंट मिला, बैड सॉरी बैड डेब्ट तो आएगा नहीं, परचेज की जगह क्या आ जाएगा, सेल्स। अगर हमने कुछ वस्तु सेल्स की, असेस्ड सेल्स नहीं किया, असेस्ड तो फर्नीचर था, गुड्स जिसका हम व्यापार कर रहे हैं वो सेल्स की। उसके बाद कहीं से हमें डिस्काउंट मिला, हमें इंटरेस्ट मिला, इंटरेस्ट मिला, ये सभी, ये सभी खाते आते हैं जो खर्चे यानी कि जो एक्सपेंस या इनकम है, rent, salary, commission, discount, bad debt, purchase, commission, sales, interest, ETC, वो आप देखते ही समझ जाएंगे। यानी कि सीधी सी बात, ना तो कोई व्यक्ति के नाम से अकाउंट है, यानी व्यक्ति या संस्था के नाम से अकाउंट है, ना ही वो किसी असेस्ट के नाम से है, तो बच गया कैसा, Nominal account. नाम मात्र के खातों में लेखा करते समय इनमें जब हम एंट्री करते हैं तो दो रूल याद होते हैं, व्यय एवं हानि के खातों को डेबिट करते हैं, यानी कि जो व्यय एवं हानि है, एक्सपेंडिचर एंड लॉसेज है, उनके अकाउंट को डेबिट करते हैं, तथा आय एवं लाभ के खातों को क्रेडिट करते हैं, जो इनकम और प्रॉफिट के अकाउंट है, उनको क्रेडिट करते हैं। यहाँ एंट्री लिखी है debit the expenses and losses, debit the expense and losses and credit income and gain. Debit all expense and losses, जो भी एक्सपेंसिव और लॉस होंगे उन्हें डेबिट करेंगे और जो इनकम और गेन होंगे उन्हें क्रेडिट करेंगे। तो अब देखिए इनका भी एक उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए दो हज़ार बीस हज़ार रुपये, बीस हज़ार वेतन दिया, वेतन दिया तो दो खाते प्रभावित हो गए, आपको पता है, एक तो सैलरी यानी कि वेतन और दूसरा दिया तो क्या गया हमारे पास से कैश। ये कैसा अकाउंट है सैलरी का नॉमिनल, ये कैसा अकाउंट है रियल, दोनों के रूल चाहे भले लगा दो। अगर रियल की बात करें तो ये देखें कैश संस्था के अंदर आ रहा है तो डेबिट, जा रहा है तो क्रेडिट। अब कैश देखिए संस्था से बाहर जा रहा है, सैलरी दी है तो क्या होगा क्रेडिट। और सैलरी, सैलरी का क्यों रूल, क्या रूल है, debit all expense and losses, debit all expense and losses. तो सैलरी क्या एक्सपेंस ही है तो उसे क्या करेंगे डेबिट, यहाँ लिखेंगे सैलरी अकाउंट डेबिट बीस हजार रुपये टू कैश अकाउंट। दोनों के रूल पूरे हो गए और हमने एंट्री कर दी। मैं ये जर्नल एंट्री के तरीके बता रहा हूँ कि जर्नल एंट्री कैसे की जाती है। उसके अलावा कुछ ऐसा हो सकता है जैसे मान लीजिए हमें इंटरेस्ट मिला या हमें कमीशन मिला, हम लिखते हैं कि हमें कमीशन मिला दो सौ रुपये, कमीशन मिला दो सौ रुपये तो कैश की क्या एंट्री होगी, cash account debit. Cash commission मिला तो कैश, कैश तो कैश अकाउंट है, रियल संस्था के अंदर आ रहा है तो कितना हो जाएगा दो सौ रुपये। और उसके बाद मिला क्या टू कमीशन, जो कमीशन हमें प्राप्त हो रहा है वो क्या है हमारी इनकम, कमीशन अकाउंट दो सौ। तो ये करने से मैंने प्रत्येक अकाउंट के डेबिट और क्रेडिट करने के रूल बता दिए कि जर्नल एंट्री प्रत्येक अकाउंट से कैसे करते हैं। अगर आपको थोड़ा सा भी वो लगता है तो एक बार फिर से इस वीडियो को देख लीजिए और आपका पूरे डाउट क्लियर हो जाएंगे।